वेल्कम बाग जी प्रोग्राम के सिसे में शामेमूत कुरेशी साथ मारे साथ मौजूद हैं अभी तोई दर पहले हमारी गुफ्तगु हो रही थी जे यूआएफ के सेडिटर कामरान मुतज़ा साहब साहब ने का जी जमाते इसलामी इस पूरे डायलॉग के प्रोसेस का भी ह है क्या पी टी आई आप्टमिस्टिक है 26 तारीक तक कोई ना कोई आगे कंसेंसिस डेट आने की एट लीस्ट पहले मरले में हम दाखिल हो सकते हैं मारिया पेरी बात तो यह है कि पी टी आई ने मुल्क के मफाद में और इस स्टेल मेट को तोड़ने के लिए नेक लियती से कोशिश की आपने देखा कि चीफ चेस्ट साहम ने बड़े वाज़ तोर पर कहा कि 14 माई का एलेक्शन की डेट और जो फैसला उस पर वो काहिम है अगर इनका ख्याल है कि वो फैसला बदला जाएगा तो हम फैसलों का मजाक नहीं बना सकते तो वो ने वाज़ पैगाम दे दिया आइन वाज़ है सुप्रीम कोड का फैसला वाज़ है और 14 की तारीख तैश होदा है पीपल्स पार्टी जो इनकी बीडियम के हलीफ है उन्होंने अपने कैंड़ेट्स नामजद कर दिये और टिक्टे भी जारी करती है इलेक्शन शेडियूल में नर्मी की गई है और जिन पार्टी को मौका मज़ीद दिया गया है कि अपने कैंड़ेट्स नामिलेट करना चाहें तो कर लें नून करना चाहें कोई और करना चाहें हम elections के लिए तैयार हैं पीडियम पहले election से फरार चाहती थी और आज अदालत से फरार हो गई तैह हुआ था कि चार बजे दूसरी सिटिंग होगी और उसमें पीडियम की सरकार बजरिया अटोरी जेनरल अपना प्रोपोजल ले करेंगे और उस प्रोपोजल की बुनियाद पर हम गुफ्त शुनीद से मामलात को तैह करने की कोशिश करेंगे लेकिन उन्हों ने आये ही नहीं क्यों नहीं आये क्योंकि पीडियम के इखतलाफात खुलकर सामने आ गये मौला फजल रहमान ने इंकार कर दिया विलावल डियाए खान गये और वहां से नाकाम लोटे उन्ह के बात पर 27 का तैह हुआ कि भी मुलाकात हो जाए जो भी अर्जी है देखिए 27 तारीक की तो सुप्रीम कोट ने डेट टैगी है कि जिस दिन वो पैसे मुंतकिल होने है रिलीज होने है टू दी एलेक्शन कमिशन 26 की डेट के लिए अगर हमसे रापता करते हैं अभी तक रा बात हैं जारीक दी है इस वकर तक मुझसे पी-डी-एम की कियादत में किसी ने रापता नहीं तैरेनी फैसले में लिखा हुए सर में वहीं से कोट कर रही हूं कि मजीद मुलाकाद 26 प्रेयल को निखा है लिखा है मैंने भी पढ़ लिया है आप सही फर्मारी हैं मैंने किसे बात की है आप से रापता नहीं हुआ तो सर पर किया लग रहा है कि swag जुलाइ के इस तारीख आई है वो इसी लिए आई कि किके कनसेंसजनेंस होगा स्थार कोई तारीक कि नहीं होगा तो फिर मैरं के अंदर तारीक काएगी हम ने तो कोशिश की ہے यह कह रहे थे क्या रहे हैं यह करें कि का हम तो इंतशार चाहती नहीं थे आपका मौकिफ क्या था आपका मौकिफ था अगर तहरीक इंसाफ संजीदा है तो दो असेंबलिया जो उनकी है वो तहलील कर दे हम कौमी इंसेंबली तहलील कर देंगे और मुल्क को इंतखाबाद के तरफ ले जाएंगे आपने ऐसा नहीं किया आईन वाज़ है आईन कहता है कि आपने नवे दिन में तरफाबात करने है सुप्रीम कोर्ट ने जो गुफत और शुरीद जो ताखिर हुई थी उसको सामने रखते हुए 14 की तारिक दे दी सुप्रीम कोर्ट का फैस्टा आप निमानते आईन को आप निमानते जी अक्टिव हुई अब क्या वो फुद अपनी इमा पे अक्टिव हुई पता नहीं या आप मुझे बेतर असेस्मेंट बताएं कि पार्टी अक्टिव होती है यकदम ये डायलॉग अक्टिव के बारे में गुफ्तगू होती है और कहते है जी कंसेंसिस डेट निकाल ये खुद आइन से मावरा हम नहीं कर सकते अगर जुलाई में भी जाएंगे पिर वो भी आइन से मावरा होगा ना अगर कंसेंसिस की को तो उसके लिए हमें बिलकुल शहीं कह रही है अगर जुलाई में जाएंगे तो आइन से मावरा होगा तो उसके लिए हम कह रहे हैं कि अगर ये स होगी ना जो इत्याई अक्स्तियर के से मिलेगी horizont Wik जुब ही कि व Redmi को शौने में श करणा होगे ना कर नावा घर से हम मुल्क में इंतखाबाबा चाहते हैं हम समझते हैं इंतखाबार के लावा और कोई मुनासिब रास्ता नहीं है तो लेकिन सर शरायत क्या होंगी न क्योंकि नुक्ता ए आगाज तो होना है क्या आप लोगों ने कोई तीन चार शरायत दी कि वह यह यह जो केसे जैन को रोल बैक करें गरिफ्तारी यह जो बोड़ी है चोड़े चार शरायत सर्कुलेट हो रही थी मीडिया के ओपर वह अपने की किसीस कोशिश करर रहा हूं कि हमने का था कि PDM के पास कोई प्रपोजल है तब कुफ्त-ग५ ररॉग करें के ना अभी तक उन्ने प्रपोजल करूं हमारे सामने लाई है नहीं तो वह सबस्स vintage क्या करूं कुछ उस सामने रखेंगे तो कुमन करूँगा ठीक और सर obviously क्योंकि बात आगे डायलोग से ही होनी है जो भी होगा election पीडियम की सरकार अपने एकिलाफाद को दफन करकर आएगी proposal लेकर आएगी हम उस पर गुफटगू भी करेंगे और counter proposal भी दे देंगे counter proposal कोई है आप लोग का क्योंकि वो कहते हैं कि सवाई election की date कोई बात करने के लावा आप कोई बात करने को तयार नहीं है वो कहते हैं माजी आपका ऐसे कि commitment दे कर आप आते हैं वे बाद में खान साब कहते हैं कि तक्या mind तब्दील होता है और फिर वैसा for example assembly जो ते उसमें से बार निकले का फैसला बड़ा उसमें मुक्तरिफ राय थी as compared to जो देखिए देखिए आप फिर माजी में जा रहे हम मुस्तफिल का रासा तरास कर रहे हैं यह बाते इतनी दफ़ा हो चुकी है कि कोई नई मतबह की नॉवल्टी नहीं है हम आगे बढ़ना चारे हैं हम चारे है कि इस टेल मेड से मुल्क को बाहर निकाला जाये अगर पी डी आई संजीदा है अगर पी डी अई अपना पी डी एम संजीदा है अगर उनमें यक्षवी है तो अपना प्रोपोजल टेबल करे हम पी टी आई उस पर रिस्पॉंड करेगी ठीक है अच्छा थोड़ा सा आगे बड़े सारी जो कोई टिकेट जो है आज आप लोग फाइनलाइस करें पीपल्स पार्टी भी कर रही है पीमिलन फिलाल जो है इस हवाले से कोई डिवलिपमेंट नहीं है तो आपको क्या लगता है कि कहीं न कहीं किया 14 तारीक को एलेक्शन ना होने की या उसमें कन्फूजन के हवाले से नून लीग ने भी तक क्यों नहीं इंतखाबी अमल के अंदर मुकंबल तोर पे साली है जबके पीपल्स पार्टी ले रही है पीटी आई ले रही है क्यों ऐसा हो रहा है आपके नस्दीग मैं तो असकर रहा हूं मैं पहले भी कहा मैं दुबारा दोरा रहताओं पीडियेम इस वकत gem sensor है ऐलेक्शन में जाना है नहीं जाना उनको अभी कोई रास्ता नहीं मिल रहा और वो अपने अंदर यक्सुई पैदा करने में नाकाम हो रहे है थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं सार टिक्टे PTI की भी अब जो है इस मरतबा जो डिस्ट्रिब्यूट हुई है उसमें हम देख रहे हैं कि पिछली दफ़ा तो आपको अगिला था कि भी आपको हरवाया गया इस वसर टिकेट नहीं मिला पंजाब के अंदर आपको फवाद साब को नहीं मिला बहुत सारे जो लोग जो पंजाब के अंदर टिकेट के खौाइश मनते नहीं मिला आपको भी नहीं मिला टिकेट इस मरतबा कोई कोई खास इसक्रीनिंग प्रॉसेस है जिसके तहते टिकेट स कि वजाहत करतूं, हाप इसवार उठाय है. बिल्कुल मुझे इम्रान खान साहब ने टिक्ट से इंकार नहीं किया. उन्होंने बिल्कुल कहा कि टू वण सेवन में ये सीथ हमने जीती थी, मेरे बेटे ने जीती थी और मैंने भी अप्लाय किया था. उन्होंने अपनी तो पाकिस्तान में फेस करने हैं और उन्हें मेरी जरूरत मरकज में होगी। मैंने खान साथ और पार्टी के मफाद में अपनी जात को पीछे रखते हुए पार्टी के मफाद को तरजी दी है। इमरान खान मेरे कैप्टन है। वो जहां मुझे बैटिंग ओर्डर देंगे ज खिलाना चाहेंगे, मैं खेलूंगा, मैं उनके डिसिप्रन का और उनके विजिन का पाबंद हूँ। कुछ स्यासी वजुहात की वज़े से कोच अंदुरूनी लड़ाई वो नहीं वह पिर बुजदा साब को सीम लगाना पड़े कि इस मर्तब यही लग रहा है कि हवीवेट्स बजायर कोई नजर नहीं आ रहे तो शायद इसी तरह से कोई आपका कैंडिडेट को आपने पिछ पी है जिनने तजर्बा भी है और वो जिम्मदारी अगर वो दी जाये तो बतरी के एसंस अबाल सकते हैं इन्शालला सरी सर कोई दो तीन कोई फ्रंट रेनर्स जो है जो पार्टी के अदर हो उसके लिए अर्ज यह है मैं आज कर चुका अभी कुछ कहना कबलस वक्त है एलेक्शन हो जाएं उसके बाद सारी सुरतहाल को गेज करते हुए पार्टी के चेर्मेन मुनासर फैसला करेंगे ठीक है सर ये बजाहर ये ना हो कि परवेजलाई साब के नाम भी कुराय फाल निकल सकता है ये ये पार्ग जरूर कीजिए आप अखज जरूर कीजिए उर पिल्कों छीक बात है लेकिन आपकेड Elect популяр क के लिए दोचा कि वो जो कहेंगे पंजाब भी दिन विफाक हुशे कशखव ला कर लेंगे और मैंने तिक टिकेट के लिए और मैंने वहाँ कोर्द मने बगर उप्टकिट है गए और मों नोनेशन पेपर भरा गन दोरों ने वो टिकेट मेरे बेटे को दे दिया साही, बहुत शुक्रिया, शाम हमुद कुरेशी साहब हमारे साथ मौझूद थे